नमस्कार, news18 Madhya Pradesh Chhattisgarh देख रहे हैं आप। मैं हूं अपर्णा मौजम। वक्त 20 मिनट 20 खबर का है, लेकिन शुरुआत कर रहे हैं Raipur से आ रही बड़ी खबर के साथ। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जहां पर नाराज पूर्व विधायकों की मीटिंग हुई है। पूर्व विधायक विजय जायसवाल के घर पर यह बैठक हुई। बृहस्पति सिंह के साथ पहुंचे और विधायक हार के लिए जिम्मेदार लोगों की लिस्ट बनाएंगे। Congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को खड़गे को ये लिस्ट सौंपेंगे। पार्टी बाहर निकाल दे परवाह नहीं, ये बृहस्पति सिंह ने कहा है। राजीव भवन में विधायक दल की बैठक पर कहा, जो हार के लिए जिम्मेदार वही कुमारी शैलजा बैठक ले रही थी। तो बड़ी खबर Raipur से आपको बता रहे हैं, जहां नाराज पूर्व विधायकों की बैठक हुई। पूर्व विधायक विजय जायसवाल के घर पर यह बैठक हुई। बृहस्पति सिंह के साथ और विधायक भी पहुंचे और इन्होंने तय किया है कि जो जो लोग हार के लिए जिम्मेदार हैं उनकी एक लिस्ट बनाएंगे।
विनय जायसवाल के आप यहाँ देख सकते हैं कि तमाम जो एक्स एम एल एस हैं वो इकट्ठे हुए हैं और पार्टी को लेकर उनका कहना है कि मंथन कर रहे हैं, उनसे बात करते हैं। सबसे पहले विनय जायसवाल से ही बात करते हैं क्योंकि विनय जायसवाल जो है वो काफ़ी बागी रुख में इन दिनों नज़र आ रहे थे और इसको लेकर उनको नोटिस भी मिल चुका है। नोटिस का जवाब भी आपने दे दिया क्या नोटिस का जवाब?
नहीं, जो नोटिस पार्टी ने दिया था उसका जवाब मैंने जो यथोचित है पार्टी फोरम में दे दिया है।
जी।
और आज वो यहाँ पर जो हम लोग बैठे हुए हैं ये सामान्य चर्चा है कि कैसे आगे रणनीति बनाए, कैसे पार्टी को मजबूत करें, कैसे पार्टी के लिए काम करें।
हम्म।
इसके लिए सारे हमारे जो विधायक हैं, पूर्व विधायक यहाँ पर आके बैठे हुए हैं। और ये तो एक लोकाचारी है, अब तो ऐसे ही बैठना है।
ये भी कहा जा रहा है कि सारे लोग इकट्ठे होकर जो है मल्लिकार्जुन खड़गे से भी मिलने जाएंगे, जो जिम्मेदार हैं उनके खिलाफ।
नहीं, बिल्कुल, अगर जो भी नहीं, जो भी पार्टी के हित के लिए जो काम होगा उसके लिए जो भी सोच समझ के जो भी निर्णय हम लोग लेंगे वो काम हम लोग करेंगे। माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी से मिलना हो या फिर हमारे माननीय प्रदेश अध्यक्ष जी से मिलना हो, नेताओं से मिलना हो, जो भी पार्टी हित के लिए जो अच्छे काम होंगे उसका और जो भी वो होगा हम लोग डिस्कशन करेंगे, उसको जाके उनके सामने रखेंगे।
जी, मिलने आए हैं।
निश्चित ही डॉक्टर विनय जायसवाल जी से ऐसी मुलाकात होते रहता है। आज चाय पीने के बहाने बैठे भी हैं और
जी, हार के कारणों की समीक्षा भी होगी क्या?
हो सकता है ये भी किन कारणों से हारे हैं, कितने विधायकों के टिकट काटे हैं, उसमें कितने लोग जीते और कितने लोग नहीं जीते, काटने का रीजन क्या है, बहुत सारे पहलू पर चर्चा भी होगी।
जी। हम्म। टिकट काटना भी आपको लगता है हार की एक बड़ी वजह है?
बड़ी वजह है, ये भी है निश्चित।
जी, नाराजगी।
नाराजगी भी है, ये भी है।
जी
अब चाय पीते पीते चर्चा भी हो जाएगी।
जी। तो क्या मान के चलें कि काफ़ी मीठी होगी चाय या फिर जो पार्टी के भीतर की कड़वाहट है वो भी बाहर निकलेगी उस बाहर?
कड़वा मीठा दोनों होगा, क्योंकि कोई भी दिशा में जब बात करते हैं तो कमज़ोर पक्ष को भी देखते हैं और अच्छाई को भी देखते हैं। तो वही आज चर्चा होगी सभी लोगों से, अभी कुछ और आने वाले हैं, उसके बाद आगे जो भी निर्णय होगा वो आपको बाद में बता देंगे।
बुरी तरह से बस्तर हारे हैं आप। खुलकर बस्तर ने आशीर्वाद दिया था पिछली बार, लेकिन अब इस बार बिल्कुल साथ नहीं आया आदिवासी।
आ,
शिशुपाल सूरी खुद उस समाज से आते हैं, क्या मानते हैं?
आ, वहाँ का हमारे रणनीतिकारों ने बड़ा गलत रणनीति बनाई। एक तो हम वहाँ के जो चार पांच टिकट काटे, आ, वो भी एक बड़ा कारण है, नहीं तो इतनी सीटें नहीं जाती। आ, दूसरा जो आ, वहाँ एक था कि हम हमारी सरकार आई रही आई रही, तो थोड़ा सा आ, निश्चिंत हो गए थे हमारे कार्यकर्ता, तो वो भी एक कारण हो सकता है।
पार्टी में जो बीती हुई घटनाएं था विधानसभा चुनाव के पूर्व और हार के जो मुख्य कारण थे, उसी बातों का हमने उल्लेख करके जो पहले प्रेस को भी बता दिया था, हाईकमान को भी चिट्ठी लिखा है और वही काफी जो वही हमने जवाब भी दिया है, कोई अलग से जवाब तो दिया नहीं है।
हम्म, माफी मतलब नहीं मांग रहे हैं आप?
माफी किस बात का?
जी।
क्या Congress को धोखा देने वाले, Congress को हराने वाले से माफी मांगना है?
जी।
जो Congress को धोखा दिए हैं, जिन लोगों ने हराया है, नुकसान पहुंचा है, उनको माफी मांगना चाहिए Congress से या जनता से।
जी। जी।
हम क्यों मांगे भाई, हमारा क्या गलती है?
हम्म,
अगर हम बोल रहे हैं कि आप Congress को चुनौती दे रहे हो, rahul gandhi, खड़गे जी, सोनिया जी सबको चुनौती दे रहे हो, आप Congress पार्टी को चुनौती दे रहे हो, Congress की सरकार को चुनौती दे रहे हो, तो आपको माफी मांगना चाहिए या या आपको याद करवा रहा है कि आपने ऐसा गलत किया उसको माफी मांगना चाहिए?
हम्म।
को
आपने ये भी कहा है कि कुमारी शैलजा जो है उन्होंने हाईकमान को साफ जानकारी नहीं दी।
बिल्कुल सच्चाई है, अगर वो जानकारी दी होती तो आज ये घटना नहीं होती।
ममता लांजेवार हमारे सहयोगी हमारे साथ Raipur से लाइव जुड़ रही हैं। ममता, यहाँ पर नाराजगी भी खुले शब्दों में जाहिर कर दी गई और सीधे तौर पर जो तेवर थे वो बता रहे थे कि आप किसी भी हालत में ये पूर्व विधायक झुकने वाले नहीं हैं और ना ही सच को छिपाने वाले हैं।
देखिए, बारिश, बाईस विधायकों, जो विधायकों की टिकट काटी गई थी और आप अभी देखेंगे कि मैं अपने कैमरा पर्सन इमरान से कहूंगी कि यहाँ पर और विधायक जो हैं वो पहुंचे हैं, लगातार विधायक पहुंच रहे हैं, एक तरह से लामबंद हो रहे हैं पूर्व विधायक जिनकी टिकट काटी गई थी, उन्हें टिकट नहीं मिली थी, लेकिन अभी आप देखिए कैमरे को देखकर बाहर नहीं निकल रहे हैं और ये बैठक जो है वो यहाँ पर चल रही है। news18 ने सबसे पहले दिखाया कि किस तरह की चीज़ें जो है वो हो रही है और यहाँ पर आप देखिए कि वो बाहर ही नहीं निकल रहे हैं डर के कि कैमरे के सामने वो ना दिखाई दे, क्योंकि पार्टी की नाराजगी का भी एक डर है। लेकिन आप ये लगातार आप देख सकते हैं कि गाड़ियां यहाँ पर खड़ी है, जो एक्स एम एल एस यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं और करीबन बाईस जिन लोगों की टिकट कटी है वो यहाँ पर जो है वो बैठकर यहाँ पर चर्चा कर रहे हैं और चर्चा क्या कर रहे हैं, नाराजगी है और साफ तौर पर वो मानते हैं कि किन की वजह से उनकी टिकट काटी गई। उनका ऐसा दावा है कि अगर उन्हें टिकट मिलती तो पार्टी जो है वो जीत जाती। तो ये आप लाइन से गाड़ियों के कतारें देख रहे हैं, लेकिन अब दरवाजा बंद हो चुका है, अब किसी को भी भीतर आने नहीं दिया जा रहा है और ये लोग इनका चिट्ठी एक तैयार करेंगे और उसके बाद उनका कहना है कि जो राष्ट्रीय अध्यक्ष है मल्लिकार्जुन खड़गे उनको वो चिट्ठी दी जाएगी। और कई लोग जो है वो कुमारी शैलजा जो Congress की प्रदेश प्रभारी है उनके खिलाफ भी खुल करके बोल रहे हैं, तो कोई जो है वो दीपक बैज के खिलाफ बोल रहा है, कोई पूर्व मुख्यमंत्री bhupesh baghel के खिलाफ बोल रहा है, कोई ts singh deo के खिलाफ जो है वो लामबंद है। तो ये आप देख सकते हैं कि इस तरीके से जो तमाम जो पूर्व विधायक हैं जिनकी टिकट काटी गई है, वो यहाँ पर विनय जायसवाल जो मनेन्द्रगढ़ के पूर्व विधायक थे उनके यहाँ इकट्ठे हुए हैं। और आप देख सकते हैं कि उनको किस तरह से जो रोका जा रहा है कि आपको जो है किसी को भी अनुमति नहीं होगी आने की, और नाराज़गी भी जता रहे हैं कि मीडिया को इस बात की खबर कैसे हुई। और पहले उनकी कोशिश यही थी कि गुपचुप जो है वो मुलाकात की जाए।
जी
हालांकि अब ये कहा जा रहा है कि चाय पर चर्चा की जा रही है, लेकिन इस बात से इनकार नहीं किया उन्होंने कि नाराज़गी है और खुलकर नाराज़गी है। और अब Congress के भीतर अगर हम बात करें तो दो तरह से, एक तरह से कहें कि समीक्षा इस तरह से हो रही कि हार क्या हुई, दूसरी तरफ जिनकी टिकट काटी गई वो इस बात को लेकर नाराजगी जता रहे हैं कि उनकी टिकट काटी गई इसलिए पार्टी बुरी तरह से हारी है।
बिल्कुल, तो तमाम वो कारण हैं जिसके चलते ही पार्टी को इतनी बड़ी हार मिली है यहाँ प्रदेश के अंदर।
और जो समीक्षा।
ममता, शुक्रिया आपका इस पूरी जानकारी के लिए। और आइए अब देख।